नमस्कार दोस्तों, आज हम रिव्यू करेंगे Alfacalcidol soft gelatin capsules के बारे में, जिसे हम Vitamin D3 capsules भी कहते हैं। दोस्तों, ये एक तरह का Vitamin D3 सप्लीमेंट है, जो कि Vitamin D3 के डेफिशिएंसी में हम इसका यूज करते हैं। दोस्तों, अगर किसी को Osteoporosis जैसा कंडीशन है, जिसमें उसके बोन्स कमज़ोर होने लगे हैं, उसके जॉइंट्स में या बोन्स में दर्द रहने लगा है, उस केस में हम इसका यूज करते हैं। आप सभी जानते हैं डी थ्री का जो मेन नेचुरल सोर्स है वो है सनलाइट, यानी अगर आप धूप में बैठें कुछ देर तो आपको नेचुरली डी थ्री मिल जाएगा। लेकिन कुछ लोग ऐसा नहीं करते हैं, जिसकी वजह से उनको बोन्स में हमेशा दर्द रहता है या फिर उनका बोन कमज़ोर होने लगता है। उस केस में डॉक्टर उन्हें Vitamin D3 capsules prescribe करते हैं। दोस्तों, इसके साथ ही आप देखेंगे यहाँ कि इसमें जो Vitamin D3 है वो है zero point two five M C G. इसके साथ ही इसका यूज Osteomalacia के कंडीशन में भी हम करते हैं। Osteomalacia एक ऐसा कंडीशन है जिसमें बोन्स कमज़ोर होने लगते हैं, हमारे जॉइंट्स में दर्द रहने लगता है। उस केस में भी हम इस डेल्विन ए एल यानी Vitamin D3 capsules का यूज करते हैं। आप सभी जानते हैं कि Vitamin D3 हमारे बॉडी में कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन के लिए बेस्ट रोल प्ले करता है, क्योंकि यही एक विटामिन है जो कैल्शियम को हमारे बॉडी में एब्जॉर्ब करता है। दोस्तों, इसके साथ ही अगर ये सप्लीमेंट आप नहीं लेते हैं तो आगे चलकर एनीमिया जैसे कंडीशन, Osteoporosis जैसे कंडीशन और आगे चलकर कैंसर जैसे कंडीशन भी देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों, अगर आपके बोन्स को यानी हड्डी को, मांसपेशी को मजबूत रखना है तो आप इससे डॉक्टर की सलाह से इस Alfacalcidol Capsule का यूज ज़रूर करें। ये आपके हड्डियों को मजबूत करेगा, जिससे आपके हड्डियों में जान आएगी और आप अच्छे तरीके से अपने काम को कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।